हेलो एंड वेल्कम तो एडियोलिक आज हम यूपीएसी के 2020 में आया हुआ एक कोईशन साल करने बाद हैं तो आए आए देखते है कोईशन क्या है इफ वन लीटर ऑफ वाटर वेट्स वन केजी देन हाव मैनी क्यूबिक मिलिमीटर ऑफ वाटर विल वेट जिरो पॉंट वन ग्राम ऑप्शन है वन टेन हंड्रेड थाउसन तो इसको हम कैसा हो कर सकते हैं देखते हैं अब यहाँ पर क्या बोलो किया है वन लीटर वन लीटर वाटर जो है कितने के बराबर है वन केजी के बराबर है और हमें पता है और हमें किसमें करवट करना है ग्राम में करवट करना है तो फिर वन केजी इसकोल टो हाँ मेनी ग्राम थाउसन ग्राम यह हमें पता है ठीक है अभी हमें क्यूबिक मिलिमीटर में करवट करना है मीटर क्योब ठीक है अभी इसको मिली मीटर में कर लेता अब मीटर है तो इसको मीटर में करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें 10 raise to minus 3 1 meter is equal to how many millimeters thousand मिली मीटर और ये क्योब ठीक है अभी इसको 10 raise to minus 3 into अभी इसको हम कर लेंगे तो क्या जाएगा 10 raise to 3 यहाँ पर यहाँ पर 3 आचाएगा 9 millimeter cube आया अभी यह plus 9 है और यह minus 3 है तो यह हमारे पास क्या जाएगा 10 raise to minus 3 plus 9 is equal to plus 6 millimeter cube तो में पास 1 liter is equal to 10 raise to 6 millimeter cube आभी हमें क्या find करना है और यह 1 liter is equal to 1000 gram हमें है हमें यह पता है 10 is equal to 1000 gram अभी हमें यह पता है अभी हमें क्या find करना है how many cubic millimeters of water will be 0.1 gram यह हमें find करना है अभी simply यह 1000 को हम इस साइड ले लेगे 10 raise to 6 millimeter cube upon 1000 is equal to 1 gram ठीक है यह आया अब 10 raise to 6 को हमें expand करते है हमारे पास क्या आता है 1 2 3 1 2 3 6 zeros mm3 upon 1000 अभी इस सो cancel करते है इस equal to 1 gram हमारे पास यहां पर क्या आता है 1 gram इसको हमारे पास क्या आयेगा 1000 mm3 हमारे पास ही आया 1 gram इसको 1000 mm3 पर हमें क्या find करना है 0.1 gram हम कैसे find कर सकते हैं simply इसको 10 से हम डिवाइड कर देंगे दोनों सैट से 10 से डिवाइड देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 0.1 gram is equal to अभी यहां पर आएगा 100 mm3 हमारे option क्या जाएगा option C thanks for watching